सनातन धर्म में अनेकों व्रत त्योहार मनाए जाते हैं, जिनका अपना अपना विशेष महत्व होता है। इनमें कई व्रत पति की लंबी उम्र के लिए होते हैं तो कुछ में बच्चों की सुख समृद्धि और लंबी आयु की कामना के लिए की जाती है। इन्हीं में से एक है jivitputrika vrat, जो मुख्यतः संतान की रक्षा और दीर्घायु के लिए माताएं रखती हैं। साल 2023 में जीवित्पुत्रिका व्रत 6 अक्टूबर 2023 को रखा जा रहा है। आइए जानते हैं इस व्रत की पौराणिक कथा और इसका महत्व। हिंदू पंचांग के अनुसार जीवित्पुत्रिका व्रत अश्विन मास के कृष्ण पक्ष के अष्टमी से नवमी तिथि तक रखा जाता है। इस बार यह व्रत 6 अक्टूबर 2023 दिन शुक्रवार को मनाया जा रहा है। व्रत में व्यक्ति को एक दिन पहले से तामसिक भोजन जैसे प्याज, लहसुन, मांसाहार का सेवन नहीं करना चाहिए। इसके अलावा ब्रह्मचर्य का पालन करना बेहद जरूरी माना जाता है। जीवित्पुत्रिका व्रत 6 अक्टूबर 2023 शुक्रवार के दिन रखा जाएगा। इस दिन अभिजीत मुहूर्त प्रातः 11:46 से शुरू होगा और दोपहर 12:33 तक खत्म होगा। वहीं ब्रह्म मुहूर्त सुबह 4:39 से शुरू होगा और 5:27 पर खत्म होगा। अष्टमी तिथि का प्रारंभ 6 अक्टूबर सुबह 6:34 से होगा और इसकी समाप्ति 7 अक्टूबर को सुबह 8:08 पर होगी। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार jivitputrika व्रत सुहागिन महिलाएं संतान प्राप्ति की कामना करते हुए 24 घंटे निर्जला उपवास रखती हैं। जिन महिलाओं के बच्चे होते हैं वे इस व्रत को बच्चों की लंबी उम्र और रक्षा के लिए करती हैं। कहते हैं जो महिलाएं इस व्रत को करती हैं उनके बच्चे चारों दिशाओं में प्रसिद्धि प्राप्त करते हैं। पौराणिक कथा के अनुसार महाभारत युद्ध के दौरान अश्वत्थामा पिता की मौत का समाचार सुनकर बेहद नाराज हो गए थे। वे मन में बदले की भावना लेकर पांडवों के शिविर में आ गए। शिविर में 5 लोग सो रहे थे, जिसे अश्वत्थामा ने पांडव समझकर मृत्युलोक पहुंचा दिया था। मारे गए ये पांचों लोग द्रौपदी की संतान कही जाती है। इस घटना के बाद अर्जुन ने अश्वत्थामा को बंदी बनाकर उनकी दिव्य मणि छीन ली, जिससे क्रोधित होकर अश्वत्थामा ने गर्भ में पल रहे अभिमन्यु के बच्चे को मौत के घाट उतार दिया। इसके बाद भगवान श्री कृष्ण ने अभिमन्यु की पत्नी उत्तरा की अजन्मी संतान को अपने सभी पुण्य का फल देकर गर्भ में ही जीवित कर दिया। गर्भ में पल रहे इस बच्चे को जीवित्पुत्रिका का नाम दिया गया। तभी से माताओं द्वारा बच्चे की लंबी उम्र और रक्षा की कामना के लिए jivitputrika व्रत रखने की परंपरा आरंभ हुई।